लोकसभा चुनाव का सियासी बिगुल बच चुका है साथ चड़नों में 2024 का लोकसभा चुनाव होना है पहला 19 अप्रेल को होना है इसलिए सियासी दलों के पास वक्त कम और काम जादा है ऐसे में सभी दल अपनी अपनी रंणीती में जुटे हैं इस भीच खबर ये है कि सपा से स्थीफा दे कर अपनी पार्टी का गठन करने वाले स्वाइमपरसाद मौर्या अपनाई रंणीती में जुट गए हैं सूत्रों के हवाले से जो खबर मिल रही है उसके मुताबिक स्वाइम प्रसाद मौरया ने भले ही अपनी पार्टी का गठन कर लिया हो लेकिन उनकी डील कॉंग्रेस से करीब करीब फाइनल हो चुकी है हबर है कि स्वाइम प्रसाद मौरया कुशिनगर से लोगसवा चुनाव लड़ सकते हैं चुनाव के लिए इंडिया गटबंदन से स्वाइम प्रसाद मौरया की बाचीज चल रही है स्वाइम प्रसाद मौर्या कुशीनगर जिले की पड्रोना विधानसवा सीट से लगातार तीन बार विधायक चुने जा चुके हैं हाला कि स्वाइम प्रसाद मौर्या 2009 में कुशीनगर से कॉंग्रेस प्रतियाशी आर्पे अंङ सिंग से हारे थे 2009 में वो बसपा के प्रत्याशी थे कुशी नगर लोकसभा शेतर 2008 में हुए परिसीमन के बाद अस्तित्व में आया है इससे पहले ये शेतर पढ़ रौना लोकसभा शेतर का हिस्सा था परिसीमन के बाद यहां 2009 में हुए पहले चुनाव में कॉंग्रेस के स्वाइन प्रसाद मौर्या को लेकर सियासी गलियारों में चर्चाओं का बाजार इसलिए भी गर्म है क्योंकि कुश दिनों पहले ही स्वाइन प्रसाद मौर्या ने सोशल साइट एक्स पर अपने ओफीशियल अकाउंट से कॉंग्रेस के यूपी प्रभारी अभिनाई पांडे से मुलकात की तस्वीरे शेयर की थी स्वाइन प्रसाद मौर्या ने लिखा था भारती राश्री कॉंग्रेस के महमंत्री एवो मुत्रप्रदेश प्रभारी श्री अभिनाश पांडे जी मेरे नीजी आवास प्लखनव आकर आपचारिक भेट वारता में इंडिया गटबंदर के विस्तार पर सकारात्मक चर्चा हुई यानि मुलाकातों का जो सिलसला चल रहा था वो अब मुकाम पर पहुँच चुका है अगर सूत्रों की माने तो स्वाइप्रसद मौर्य की कुशिनगर से उम्मीदवारी को लेकर जल्द ऐलान हो सकता है खबर ये है कि स्वाइप्रसद मौर्य कॉंगरिस की सिंबल पर कुशिनगर से चुनाव लड़ सकते हैं